आपका स्वागत है यह देखिए सफेद कनेर तो आज मैं दो ऐसे पुदल आई हूं और उसी को मैं सेयर कर रही हूं और ऐसे जंगल में इसे ही लाई हूं उनको भी ऐसे उखार के लाई जो दूसरा तो देखिए पूरे वीडियो में बने रहेगा पता चलाएगा कि दूसरा क दूसरा कर दो दोब्राइब तो पहले सफेद कनेर लाई हूं और दोनों दिन अलग अलग लाई हूं जैसे भूमने के टाइम में जाती हूं तो उससे में लिया आई थीँ और सफेद कनेर हमारे यहां पार्क में भी नहीं आई यह देखिए और इंगे और नारेंगी पीले है दोनों ही है जोनों ओर च्छाइक कर लगा दिया है तो यह दा दिये और फिक दिए मीरी अ जाया है ऊए loves to speak यह देखिए कुछ बोतल में लगा दूब मैं पीपाँ है या फिर बालती हम दोड़ेंं बड़ी में थोड़े अब यह चोटी चोटी जगह दे रही हूं अभी यह कि बेबी प्लांट है और पीपा में लगा दूँगी तो इसमें काफी सारी मिट्टी वह होती है तो उसमें जादा पानी हो जाएगा तो जड़वड गलनी का डर रहता है तो छोटे हैं तो छोटी चोटी चीज में लगा लेंगे तो दो दो में लगा दूँगी एक जैसा है नर्स रिपर्ट और एक बौटल में नोपर दो दो जड़ाएगी और अभी देखती हूँ नोपको कहां लगांगी पीपा में लगांगी चैट पर यहां फिन नेचे ही लाद वाद कर लेकिन लेकीन और सभी नेकी चल र तो यह देखिए में थर्माकॉल की शीट के वह ही रखें इसमें में नीचे टुकड़े करके कंकड़ पत्र की जगा पर और यह देखिए यह टेड़ा मेड़ा हो रहा था और एक सीधा है तो इनको इसमें भी दो लगा दूंगी और मेरे च्छे पोदे मेरे सारे ही अच्छे लग देखिए और इसकी में ने कटिंग भी लगाए लेकिन कटिंग मेरे सक्षफुल नहीं हुए कभी भी तो मैंने से बार पोदे ही लेक्ट आईए यह देखिए यह मेरे लग और इनमे डाल दिए पानी तो आप देखिए दूसरे वाले पोदे जो बेबी प्लाइन इस ज यह वही बतक हैं जो मैंने DIY करके बनाई हैं 5 लिटर की बोतल से इसमें मैंने प्लांट लगाए थे कुछ दिन पहले कटिंग लगाई थी फिलोडेंडरम की लेकिन वह लग नहीं पाई गल गई पताने किस कारण तो अब मैंने उसको हटा दिया गली हुई को और इसको मैंने ग लगाए भी हैं वह निकले भी हैं किसी दिन शेयर करूंगी दिखांगी आपको ऐसी बोतलों में डाले मैंने कुछ वी निकले हैं लेकिन यह खली थी तो इसमें मैंने लगा दिया यह देखिए और बेबी प्लांट जल्दी से लग जाते हैं वारिस का टाइम चल रहा है कफार में कानेश्यर यहां दूसरे पार्क से लगाएं और अपने वाले पार्क में लगाए हैं और यह देखिए मैं कि इतनी सारे प्लांट भी गए यह देखा थे अबimaal में और आपको दो लगा दिए एक बिल्कुल चोटा सा था और एक थोड़ा बड़ा था और लगा के नमें देरिया में पानी तुरंत ही और वैसे बारिस भी हो रही है बूना बून जैसे हो रही है हमारिया तो वह भी मैंने चोड़े में ही रख दिये हैं और सुबह दूप निकल लगी तो उठा के रख दूँगी सेड एरिया में दो यह देखी तो यह ग्रोबैक हैं मिट्टी मेरे पहले से होगी कुछ लगाए होगा सुप गही होगी याद नहीं है लेकिन यह ग्रोबैक है तीन चार तो इनमें ही में एक एक लगा दूँगी और इन पौदों की और बेल आइगन को भी दबाएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालू ताक पास नोटिफिकेशन पहुच जाए तो यह देखिए यह मेरे प्लांट हो गए तैयार और हां इनको में रिपोर्ट जब करूँगी तो आपको ज़रूर सेयर करूँगी और इनको कर दो कर दो